नमस्कार स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में कैसे आप सभी लोग आज हम आपको बताएंगे आपके सरीर में एक ऐसा निसान पाया जाता है जो अधिक तर्द देखने को तो नहीं मिलता फिर भी सौ में दस वेक्तियों के सरीर में ये निसान अक्सर देखा जाता है लेकिन अपसोस की बात इसके बारे में ना किसी चैनल वारों ने बताया ना इसके बारे में अभी तक किसी प्रकार की जानकारी आपको मिली हम देंके जानकारी सटीक अच्चूक और परमारी उससे पहले निविदान है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया लाइक नहीं किया तो जल्द से जल्द कर दीजिए ताकि हम लाते हैं आजमाई हुए अचूक और परमाडि तोटके उपाए मंत्र साधना त्याद जिससे हिंदोस्तानी बल्कि 23 कंट्री के लोग निशुल के फाइदा उठा रहे और जो हमारे शुनातन धर्म की विद्याओं का ब्यापार हो रहा यानि तंत्र मंत्रियंत के नाम पे बोले बाले लोगों को गुमराह किया जा रहा उससे बचाना मेरा फर्ज है ते इसलिए मैं कहता हूँ कि आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर दें लाइक कर दें ग्रुप में सेयर कर दें ताकि कोई भी हमारा भाई बहन इधर उधर किनी चक्रों में मत्मसे और अपना शमय नमर बात करें साथ ही छोटे छोटे अचूट परियोग स्वेन घर पे करें और उसका लाब उठाए मैं रुद्रेंद स्रण मिश्रा रुद्र स्रण महराज उत्तर परदेश आयोध्या जी से मर्यादा पुरुषत्तम स्री रामचलर जी की नगरी आयोध्या से आप सभी लोगों का अश्यरवाद कृपा विगत तिन चार वरसों से मिलना उसके लिए मैं और मेरा परवाद हमेशा आपके रणी रहेंगे आपको किसी प्रकार की अश्यर्वदा हो नेशुलक अपने बारे में कोई जानकारी चाहिए आप एक लाइन में एक समस्य अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं हमारे कॉलिंग नंबर आपको हर फोन में हर वीडियो मे हर वीडियो में हर डिस्क्रेक्शन बॉक्स में आपको मिलेगा और सुबह 10 बजे से साम को 5 बजे तक आप कॉल कर सकते हैं अब आएक काम की बात करते हैं बच्चा पैदा होता है, बड़ा होता है, जवान होता है, साधी बया होती है, बुजर्ग होता है, खतम हो जाता है लेकिन क्या आपने कभी अपने बच्चे, अपने पती, अपने पिता, अपनी बेहन, अपनी बेटी, अपने जो भी आपके रिलेशन में हैं उनके उपर ध्यान दिया कि उनके सर पे अक्सर एक निसान पाये जाता है उससे हम लोग बोलते हैं चक्री या भावर भवर मिन जानते हैं, भवर होता है जिसे नदी में भवर आता है गोल गोल घूम के एक ही जगा पाने इंट्री कर जाता है, उसी तरीके वो चक्र बालों में ऐसे ऐसे घूमता हुआ चक्र जिसे किसी चिद का राउंड सा बना हुआ, एक निसान सा बालों का निसान हो जाता है कभी कभी पीट पर भी देखा गया है ये पीट और सर पर दो जगा अक्सर पाए जाते है तो आएए सबसे पहले मैं बताता हूँ पीट पर अगर किसी के भवर का निसान यानि चक्र का बालों का जो राउंड असा होता है ऐसी सीधी लाइना कि ये और राउंड करके फिर ऐसे होगा पीट पे बालों पे जहां सिखा रहे थे इस जगे या देहने या बाएं कहीं भी सर पे हो सकती है तो अगर पीट पर ये निसान है तो ऐसे व्यक्ति को साउधान ऐसे व्यक्ति नदी तलाब स्विमिंग पूल शमुंद्र कहने का ताज पर ये है कि पानी से दूर पानी जो गहरा हो वहाँ स्विमिंग ना करें ज़्यादा गहरे पानी मना जाएं अन्रथा 99% ऐसे व्यक्तियों को पानी में डूबने से अकाल मिर्थ के योग बते हैं तो पानी से दूर रहें ऐसे लोग जिनके पीट पर है और जब भी आप नदी या कहीं जाएं सुनान करने तो किनारे हैं सुनान करने ज़्यादा गहरे में न जाएं ठीक है आपके साथ इसके साथ एक अच्छी भी चीज़ जूड़ी है कि बिवाह उप्रांग आपका भार गुद्य तेजी से बढ़ता है पत्नी अच्छे परवार की मिलती है पत्र और पत्री उच्छ पद को प्राप्त करती है जिससे आपका कुल खांदान का नाम समाज में रोशन होता है अब आईए सर पर, जिसके सर पर रहता है, ये सर के किसी हिस्से में अगर भावर, जिसे भावरी भी बोलते हैं, बावर भी बोलते हैं, चक्र भी बोलते हैं, अगर मिल जाता है, तो ऐसे बालक अगनी से दूर रहे हैं, आग से, आग से बहुत खत्रा रहता है, अगनी वाली कोई यंत्र होगे अगनी वाला कोई काम कर रहे हो तो वो किर्पया सावधान होके करें ऐसे जातक बालकाल में काफी सुख रात करते हैं और ऐसे जातिकों के भाई बहन में से किसी की एक बालकाल में मौत यह यह वावस्था में मौत होती है अगनी से पचना चाहिए उसके साथ ऐसे जातक वर्स 22 यानि जिसका चार अंक 22 यानि मूल अंक वर्स अंक जो होता है 22 यानि 22 जो अंक आता है उसका टुटल चार हुआ तो जो चार अंक मूल अंक चार का जब उनका जब वाई साल के हो जाते हैं उसके बाद उनका भाग्योदे पेजी से बदलता है और वो अपने घर से पूर्व दिशा के तरब उनका भाग्य होता है अक्सर ऐसे वेक्तित तीन भाई देखे गए हैं और उनके पिता भाईयों में सबसे बड़े देखे गए हैं यह दोनों वेक्तियों के लिए जिनके पीट पे और सर पे हैं इसका सुभा सुभ फल प्राथ करने के लिए किसी भी पूर्वमा को आप नारियल की जटा लाईए थोड़ी सी नदी किनारे जाईए और उसको राउंड राउंड जैसे चक्कर होता घुमा लीजिए गुमाने बाद ऐसे किसी तागे से जैसे चक्री दिपा ली नाचने ली नहीं होती उस तरीके से राउंड करके गुमा के तागे से बांध लिजिए ताकि उपले नारियल की जटा को जिस अंग में आपके पीठ पे हो तो पीठ पे साथ मर्तबा आप ना चुआ सके आपके स नदी है हम अपोजित दिप्रेग दिशा में ऐसे करके फेग दिए नदी में पीछे मुलके नहीं देखना सिधे घर चले आओ इससे क्या होगा कि जो दोश है वो कम हो जाएगा और आगे आपके साथ बढ़ियां होगा इसी विसे पर ऐसे कुछ वीडियो अगली लाने वाला हूं कि कुछ लोग नहीं समझ पाते हैं कि हमारी डेट आप बर्थ क्या है मैं कब पैदा हुआ था नाम बस भीया यही बुलाया जाता है यही मैं जानता हूं वो कंफ्यूजन में पड़े रहते हैं तो एक सरव तरीक अधियों से जूज रहे हैं क्या करें कि आपकी जीवन में खुसहाली आ जाये क्या करें कि घर में अन्य धन के भंडारे भरे रखे क्या करें कि समाज में नाम हो जाए ऐसे कुछ एक छोटा सा सूत्र लेकर आ रहा हूं परियास कर रहा हूं मैं इस्ट्रोलाइजर तो नहीं एक फार्मूला निकाला गया है वह फार्मूला मैं आपको दूँगा उसको प्रयोग करिएगा और हमारे चैनल की जो लिंक है मैं डिस्क्रेक्शन बॉक्स में दे रहा हूं किसी प्रकार की मेरे ख्याल से मनुष्ट के जीवन में जितनी ब्याधियां होती हैं परेशानी हो सब सम्मंदित वीडियो पढ़ चुकी हैं आप देख सकते हैं साधनाय मैं कोता दूं बहुत से लोग हमारे भाई बंदू लाक लाक दूदो लाक रुपए देके साधनाय मैं साधर अमंत्रित करता हूं स्वागत करता हूं वो जो पायना चाहते हैं उनके अंदर हिम्मत हो उनके अंदर हिम्मत हो कुछ करने की बाकी चैलेंज मेरा है उस योग बना दूँगा कि समाज की सेवा करें मानो जात की सेवा करें देश की सेवा करें धर्म की सेवा करें राष्ट की सेवा करें और ये जो बहरुपिये घुम रहे हैं तांत्रिक मांत्रिक कोई काला जादू कोई नीला जादू कोई अगोर बनाए फरजी समसान नहीं है कही अंधेर में जाके आग शुलगा रहे हैं जो तो उनका बेस्वुसा सारा कुछ अलग होता फिलमी बाबा एक्टिंग सारा इंग चलन है इसी करा हमारे बिरोधी भी बहुत होगे कमें्ट में उल्टा सीधा आप वही लोग होते हैं जिनके बार जैसे मैं भूलता हो तो उनको पीड़ा होते हैं इनके चैनल और लेटी हैं तो वह हमारे बारे में उल्टा सीधा बोलते हैं दिखिए उल्टा सीधा पूलने कोई फायदा नहीं बिटा कुछ ऐसा करो कुछ दम हो दिखाओ फेस करो लोगों को लाइब दिखाओ कि देखो मैं यह हूं तो तुम्हारी इज़त मैं भी करूंग कुछ debate रखी मदारी बने क्लम फिर लगाएं कि सनातन धर्म दनाव हो रहा है है कि आप से जोड़कर ऐसे लोग सनातनध pragma को बदनाम ना करिए आप कुछ अगर आपके अन्दर है उनलोगों को लाइफ दिखाइए लोगों भला करिया नायिंगा हम ज़ना चाहते हैं आ मुझे किसी बात का डर नहीं द्यान से सुन दो कि डरे वो किसी को जब मोह माया हो हमारे साथ भारत देश की विश्व की बहुत सारी माताओं का बहनों का शिरवाद है सभी लोगों का प्रेम है मैं थोड़ा कड़वा बोल जाता हूँ जैश्यारम हर हर महादेव